पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री मम्ता बनर जी आज एक कार हाथसे में घायल हो गई मतादे कि यह हाथसा उस वक्त हुआ जब वर्दमान से एक बैठक में शामिल होकर वापस लोट रही थी इसी दोरान कार में अचानक तेजी से ब्रेक लगने के कारण मम्ता बनर जी के माथे में चोट आ गई मतादे कि यह हाथसा ड्राइबर के अचानक ब्रेक मारने के कारण हुआ था हालां कि हाथसे के बारे में अभी तक पूरी डिटेल सामने नहीं आई है शुर्वाती जानकारी के मताबिक मुख्यमंतरी मम्ता की कार तेजी रफ्तार में आ रही थी इसी दोरान उस रास्ते में एक उची जगा आ गई इसके चलते ड्राइबर ने तेजी से ब्रेक लगाया और अचानक ब्रेक लगने से कार में बैठे लोग असंतुलित हो गए जिसके चलते मम्ता बनर्जी के माते पर चोट लग गई दूसरी तरफ सोशल मेडिया पर एक और जानकारी आई है कि मम्ता बनर्जी के काफले में चानक से एक दूसरी कार गुज गई थी जिसके कार यहादसा हुआ अब अगर ये बात की जाए कि चोट कितनी गंभी रहे तो बता दें कि मम्ता बनर्जी कि यह चोट फिलाल जादा नहीं बताई जा रही है इस बारे में ततकाल जानकारी भी नहीं मिल सकी है हलांकि बताय जा रहा है कि माते पर हल्की चोट लगी है मम्ता बनर्जी वर्दमान में पुशासनी कदिकारियों के बैठक के बाद प्रदेश की रहस्धाने कोलकाता लौट रही थी इसे दोरान रास्ते में उनकी कार इसाथ से का शुकार होई हलांकि चोट गंभीर नहीं होने से मम्ता के शुबचिन तको उने राहत की सांस लिया है इससे पहले बताया जा रहा था कि उन्हें हेलिकॉप्टर से वापस लोटना था जानकारी के मताबिक पश्चिन बंगल के मुख्यवंतरी मम्ता बनर जी बर्धमान जिले में एक सारजनिक सेवा वितरन कारकरम में साले ने पहुंची थी पहले यहां से उन्हें हेलिकॉप्टर से वापस आना था लेकिन खराब मौसम के चलते हेलिकॉप्टर उडान नहीं भर सका हैसे मुने सड़कमार्ग के सहारे ही कोलकाता के लिए रवाना होना पड़ा इसी दौरान उनकी कार हादसे का शुकार हुई और मम्ता बनर जी चोटील हो गई इसके बाद से ये खबर तेजी से वारल हो गई और हर कोई मम्ता बनर जी के जल्द ही सुष्ट होने की काम ना कर रहा है बता दें कि आज ही ये खबर आई थी कि मम्ता बनर जी इंडिया गटबंधन से नाराज हैं और मम्ता बेनर्जी ने ये साफ तोर पर कह दिया है कि वो बंगाल में बीजेपी के खिलाफ अकेले चुनाव लड़ेंगी। मम्ता ने ये साफ कर दिया कि अब उनका आईंडिया से कोई ऐसा नाता नहीं है पर गटबंदन का कोई नाता नहीं है। फिराल उन्होंने ये साफ नहीं किया कि क्या वो देश में कॉंग्रिस के साथ रहेंगी या फिर नहीं क्योंकि पश्चिम बंगाल में उन्होंने अकेले चुनाउं लड़ने का फैसला किया है उन्होंने कहा है कि बीजेपी को हराने में वो अकेले ही स्वक्षम है ऐसे मुन के साथ ये हादशा उनके शुबर चिंतकों के लिए चिंता का विशे बन गया है मेरा हाल इस खबर में इतना ही बाकी के अमर्टाज अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें One India Hindi